हेलो दोस्त, कैसे हैं आप सब। आज का जो क्लास है इसका टॉपिक मैंने Animals Landscape रखा है। अ, आप लोग video अंत तक देखिए और video पसंद आए तो जरूर लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिएगा। चलिए चलिए आप video पे चलते हैं डायरेक्ट। सबसे पहले आप ये जान लो, जब आप painting स्टार्ट करते हो आपका जो रेफरेंस इमेज है वो फोटोग्राफ्स हो या ऑन स्पॉट हो, कि कोई स्टिल लाइफ हो, तो आपको पहले समझना है कि ऑब्जेक्ट में क्या, कौन चीज कहाँ पर है, लाइट, डार्क, शैडोज, उसका शेप्स क्या है, हाँ, लाइटनिंग सोर्स क्या है, ये सारा चीज को फॉलो करना है। ठीक है, अभी आप स्टार्ट हो जाओ, मेरे साथ ही बनाओ। इससे क्या होगा कि आपको कुछ प्रैक्टिस भी हो जाएगा। अभी बनाने से ना आपको आपका कहाँ मिस्टेक्स हो रहा है ना आपको तुरंत पता चलेगा, तुरंत पता चलेगा और आप उसको ठीक कर लोगे। तो आप साथ में बनाओ, साथ में बनाने से आपको बहुत इम्प्रूवमेंट होगा। अगर आप इस video को स्किप किए हुए बना रहे हो तो आपका स्पीड में भी ग्रोथ दिखेगा, आप बहुत अच्छे करोगे। करो। अभी हम नीचे बना रहे हैं, अ, दो एनिमल्स तो हो चुका है ऑलरेडी, स्ट्रक्चर तो बन गया है। अभी हम फीचर्स ऐड नहीं कर रहे हैं, स्ट्रक्चर पे फोकस कर रहे हैं। अभी एक एनिमल्स और बनाएंगे, तो आप बनाओ। और ना आप एच बी पेंसिल यूज करो या टू बी कर सकते हो, क्योंकि वो लाइट पेंसिल आता है। तो फर्स्ट लेयर करते हैं तो art वर्क लाइट होना चाहिए। हॉरिजन पॉइंट आप ले लो, हॉरिजन लाइन, कि आपको बैकग्राउंड का क्या एरिया में रखना है, पीछे का भी कुछ दिखाओ, क्योंकि वो बैकग्राउंड को बिना दिखाए वो फिर नहीं होगा, मज़ा नहीं आएगा। तो और ओवरलैपिंग भी इसमें हम किए हैं, एक एनिमल्स आगे हैं और सेकेंड वाले पीछे हैं। तो अब हम इसको इरेज करेंगे थोड़ा बहुत, क्योंकि इरेज करना भी ज़रूरी है। अ, अभी फीचर्स ऐड करेंगे तो, अ, पहले का जो रेशियो लेके जो बना हुआ है वो थोड़ा दिक्कत हो जाएगी, थोड़ा गंदा दिखेगा, तो इरेज कर लेते हैं। और आप भी इरेज कर सकते हो, जब यदि आप बिगनर्स हो, अगर आप सीख रहे हो तो आप इरेज कर सकते हो, बट आप सीख जाओगे तो आपको इरेजर को अवॉइड करना है।
आपको आराम आराम से करो। मैंने देखा है बहुत सारे बिगनर्स को कि वो डिमोटिव हो जाते हैं, वो डायरेक्ट आर्ट वर्क करने का कोशिश करते हैं और डिमोटिव हो जाते हैं। अरे भाई, आप प्रोसेस से तो काम करो। जब आप प्रोसेस से करोगे तो आपका जो art वर्क है उसमें ब्यूटी आएगा, आप सुंदर art वर्क बना पाओगे।
बहुत स्टूडेंट्स को देखते हैं, दो चार art वर्क्स बना लेते हैं, बस बोलते हैं हम आर्टिस्ट बन गए। अरे भाई, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार art वर्क करने से कुछ नहीं होगा। आपको कम से कम दस हज़ार, बीस हज़ार art वर्क्स करोगे ना, तब जाके आपको कुछ, मतलब आप कुछ स्टार बन, बन सकते हो। बस ये जान लो। तो आपको रेगुलर काम करना है, डेली काम करो, तभी होगा।
यहाँ पे कुछ मिस्टेक्स हमसे हुआ है तो आप, आप इस चीज से घबराओ मत। मिस्टेक्स अगर होते हैं तभी तो आपका गलतियाँ पता चलेगा ना कि आप कहाँ मिस्टेक्स कर रहे हो, तभी तो आपको सीखने को मिलेगा। गलती नहीं करोगे तो कैसे पता चलेगा। तो मिस्टेक्स अगर होते हैं तो उसको इम्प्रूवमेंट भी करना है। आप ऐसा नहीं गलती हुआ छोड़ दिए, नहीं, आपको उस चीज को सुधारना पड़ेगा, ठीक है। एकदम बिंदास होके पेशेंस पूरा रख के और धीरे धीरे एकदम बनाओ। आउटलाइन जो करोगे उसमें एकदम लगना चाहिए कि हाँ स्टैंडर्ड हुआ है। धीरे धीरे करो। ये video ना थोड़ा लंबा बनते जा रहा है तो इस क्लास में हम painting ऐड नहीं कर सकते, तो एक काम करेंगे, हम इसको पार्ट पार्ट कर देंगे, डे वन डे टू करके, फिर आप लोग उसको फॉलो कर लेना, क्योंकि हम चाहते हैं ना दस मिनट आठ मिनट से दस मिनट तक ही video रहे, ज़्यादा लंबा वो फिर ठीक नहीं होता, बेटर नहीं है।
आप चाहो तो आज जो हम Drawing बना रहे हैं जिस फॉर्मेट से, आप इसको अप्लाई करो खुद पे, तब आपको एक्सपीरियंस पता चलेगा। आपको इस ये चीज़ इंप्लीमेंट करके देखो, जब आप देखोगे तो आपको पता, ऑटोमेटिक पता चलेगा कि हम में क्या इंप्रूवमेंट पहले से दिखने लगा। आपको ना सही गाइडेंस की ज़रूरत है। जब आप सही डायरेक्शन में नहीं चलोगे ना तो फिर आप नहीं अच्छा कर सकते, आपका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। आप डेली प्रैक्टिस करो, डेली करो। आपको ना एक एडिक्शन होना चाहिए art के लिए, मतलब आपको एक नशा होना चाहिए, नशा, एडिक्शन। ये जब हैबिट आपका हो जाएगा ना कि आप रेगुलर काम कर रहे हो, एक नशा, एक लत आपको लगना चाहिए, हर एक आर्टिस्ट को लगना चाहिए। आप खाना खाने से पहले, सोने से पहले art तो करो ही। अब आराम से करो, थोड़ा सा बचा हुआ है। आपको ना पेंसिल वर्क भी डेवलप करना होगा। हम इस पे कुछ video लाएंगे तो आप देख लेना। तो अभी आपको पेंसिल वर्क पर भी काम करना है रेगुलर, इसलिए कि क्योंकि आप अभी स्टार्टिंग किए हैं ना, तो जब आपका पेंसिल इंप्रूव हो जाएगा तो आपको बहुत हार्ड भी फिगर दिया जाए बनाने के लिए तो आप उसको इजी वे में बना सकते हैं। तो आप रेगुलर प्रैक्टिस से ही तो ला सकते हैं अपना पेंसिल स्किल में ग्रोथ। तो इसलिए पेंसिल पर रेगुलर काम करो, रैपिड स्केच करो, ये सब काम करते रहो, ठीक है। और विशेष हम लाएंगे video तब उसमें देखना। अब थोड़ा सा बचा हुआ है, अब ये art वर्क्स ऑलरेडी कंप्लीट होने वाला है, तो आप इस पिक्चर को देख लेना, बना लेना, और हम लास्ट में फोटो होगा तो उसमें डाल देंगे। आप इसको अच्छे से कर लेना, फिर painting क्लास होगा तो उसमें आप इसको स्टार्टिंग करना। तो आप इसको अच्छे से sketching को करो, सुधार, video रोक के भी कर सकते हो, अच्छे से करो, ठीक है। और अब।
चलो तो आज के क्लास का ये पूरा कंप्लीट हो गया है। अब इसका painting आएगा नेक्स्ट क्लास में, तो आप लोग देख लेना। चलो मिलते हैं फिर।